अब कर्नूल से नंदयाल को ट्रेन चलेगी। अब आपके दिल में यह ख्याल जरूर आएगा कि पहले भी कर्नूल से नंदयाल के लिए ट्रेन थी, तो फिर ये न्यूज़ नई कैसे हो गई। पहले कर्नूल से डोन, डोन से नंदयाल जाना पड़ता था नंदयाल के लिए, जिसके लिए मुसाफिरों को पूरे 132 किलोमीटर और 3 घंटे का सफ़र करना पड़ता था, मगर अब ऐसा नहीं होगा। सीधे कर्नूल से नंदयाल जाने के लिए अब सिर्फ 82 किलोमीटर का ही सफ़र करना पड़ेगा, जिससे कर्नूल से नंदयाल रेल से जाने वाले मुसाफिरों को पूरे 50 किलोमीटर का सफ़र कम हो जाएगा और उसके साथ वक्त भी कम हो जाएगा। कर्नूल और नंदयाल की रेलवे नई रेलवे लाइन के लिए रिसेंटली सेंट्रल गवर्नमेंट ने हरी झंडी दिखा दी, यानी बजट सैंक्शन कर दी, जैसे जिसके लिए अब रेलवे के नए लाइन दूपाड़ू रेलवे स्टेशन से लेकर सीमेंट नगर तक पूरे 47 किलोमीटर की नई रेलवे लाइन बनेगी, यानी उसे डालेंगे, जिसमें नन्नूर, ओरवकल, सोमायजुलपल्ली, हुसैनापुरम, कालवाबुगा से होते हुए सीमेंट नगर तक ये नई रेलवे लाइन बनेगी। सीमेंट नगर से अब सीधे नंदयाल ट्रेन पहुंचेगी, क्योंकि यहां पर कर्नूल से दूपाड़ू और सीमेंट नगर से लेकर नंदयाल तक ऑलरेडी पुराने रेलवे लाइन्स मौजूद हैं। मगर अब दूपाड़ू रेलवे स्टेशन से लेकर सीमेंट नगर तक पूरे 47 किलोमीटर की नई रेलवे लाइन डालेंगे, जिसमें नन्नूर, ओरवकल, सोमायाजुलपल्ले, हुसैनापुरम, कालवाबुगा से होते हुए सीमेंट नगर तक ये नई रेलवे लाइन बनेगी। और इसमें एक ख़ास बात यह है कि इस नई लाइन में यानी दूपाड़ू से लेकर सीमेंट नगर तक के नई 47 किलोमीटर की नई रेलवे लाइन में कहीं पर भी आपको ब्रिजेस नहीं दिखाई देंगे। ये नई रेलवे लाइन हैदराबाद से लेकर बेंगलुरु और कई दीगर जगहों को मिलाने के लिए, क्योंकि ज़िला कर्नूल का मंडल ओरवकल अब इंडस्ट्रियल हब होने जा रहा है, जिसके लिए रेलवे की लाइन ज़रूरी है, यानी रेलवे होना ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर मैन्युफैक्चर हुए चीज़ों को गुड्स ट्रेन के ज़रिए हैदराबाद, बेंगलुरु, वेस्ट बंगाल और कहीं तक भी ले जाने की सहूलत और दूसरी जगहों से ओरवकल को आने के लिए भी ये रेलवे लाइन काम आएगी, जिसके चलते अब कर्नूल से सीधे विजयवाड़ा के लिए भी ट्रेन चलेगी। बताया जा रहा है कि अब तुंगभद्रा एक्सप्रेस ट्रेन जो सिकंदराबाद से लेकर कर्नूल तक थी, उसे अब नंदयाल तक कर दी जाएगी, अगर ये नई रेलवे लाइन बन जाएगी तो।